हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं एकदम नए तरीके से tea times snacks. ये बहुत ही खस्ता और बहुत ज़्यादा लेयरों वाला बहुत ही स्वादिष्ट ये स्नैक्स बन के तैयार होता है। तो बिना टाइम वेस्ट किए इस स्नैक्स को बनाना देख लेते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ मैदा ले लिया है। आप चाहें तो गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं। तो मैदा को अभी हमने छाना नहीं है, तो सबसे पहले इसे छान लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको जितना बनाना हो उतना मैदा या आटा आप ले सकते हैं। तो डेढ़ कप टोटल हमने यहाँ मैदा ले लिया है। अब इसे अच्छे से छान लेते हैं। तो सेक करते हुए मैंने छान लिया है, आप देख सकते हैं इसमें जो छोटे मोटे चंक्स हैं उसे हम निकाल देंगे। और अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा नमक, यानी स्वादानुसार नमक, और आधा चम्मच अजवाइन को क्रश करके डाल देंगे। दो चम्मच यहाँ हमने रिफाइन ले लिया है, जिस चम्मच से हम खाना खाते हैं वही चम्मच हमने लिया है। और एक चम्मच यहाँ देसी घी डाल देंगे। अब इसका मोयन तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल परफेक्ट मोयन तैयार हो गया है। तो अब हम इसका डो बनाएंगे। तो जिस कप से हमने मैदा लिया है उसी कप से एक कप पानी ले लिया है। तो टोटल इसमें आधा कप पानी लगेगा। इसका सॉफ्ट डो बना के हम तैयार करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि अभी बिल्कुल सॉफ्ट है। तो अब हम ले लेंगे पानी थोड़ा सा। तो आप देख सकते हैं ये आधा कप पानी यूज हुआ है। तो हल्का सा पानी लेंगे, यानी बहुत थोड़ा सा। इसके ऊपर थोड़ा सा छींटे मारेंगे और इसका एकदम स्मूथ डो बना के अब तैयार कर लेते हैं। ऐसे मसलते हुए बिल्कुल स्मूथ चिकना डो बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं इसका स्मूथनेस कि ये बहुत सॉफ्ट डो बन के तैयार हुआ है। तो अब हम इसे प्लेटफॉर्म पर रखेंगे और बिल्कुल गोल शेप में इसको बना लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो गोल शेप में इसको बना के अब हम इसे इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ नाइफ़ ले लिया है। नाइफ़ की हेल्प से इसको काट लेंगे, क्योंकि अगर जो हमारी लोइयाँ छोटी बड़ी रहेंगी तो अच्छे से ये नहीं बनेगा, कोई मोटा कोई छोटा होगा। तो इसे जितना छोटा हो सके उतने छोटे पीस में काट के तैयार कर लेना है। ये देखिए एक से हमने इसको ऐसे छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड कर लिया है। इसको भी अब काट लेंगे। और फ्रेंड्स यहाँ देखिए कि मैंने सारे पीस को काट के तैयार कर लिया है। अब एक एक पीस में दो दो लोइयाँ हम बना के तैयार करेंगे। तो इसके लिए पहले हाथों पर थोड़ा सिलेंडर शेप में बना लेंगे और इक्वली दो लोइयाँ बना लेंगे। तो इस तरीके से हमने सारे आटे से दो दो लोइयाँ बना के तैयार कर ली है। तो अब एक लोई इसमें से लेंगे और गोल गोल घुमा के फ्लैट कर लेंगे। इस तरीके से सारा हम बना के पहले रख लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारा हमने बना के रख लिया। अब हम इसे साइड में रखेंगे और एक लोई लेंगे, थोड़ा सा सूखे आटे की डस्टिंग करके इसको बेल के पूड़ी के जैसे तैयार कर लेंगे।
तो इस तरीके से सारे लोइयों की पूड़ी हम बना के तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पूड़ियाँ बन चुकी हैं। अब हम इसे साइड में रखेंगे। एक पूड़ी अब लेंगे और इसके ऊपर बटर लगाएंगे। तो बटर को हमने गर्म पानी में रख के मेल्ट कर लिया है। फिर इस पर सूखे आटे की डस्टिंग करके दूसरी पूड़ी रखेंगे, फिर से इस पर बटर लगाएंगे, फिर से सूखे आटे की डस्टिंग करेंगे और इसी प्रोसेस से सारी पूड़ियाँ नहीं मतलब आधा, यानी हमारी बत्तीस पूड़ियाँ बन के तैयार हुई है। तो सोलह पूड़ियों को मैंने यहाँ सेट कर लिया। इसी तरीके से सोलह पूड़ियों को और बना के हम सेट कर लेते हैं। तो यहाँ दोनों सेट तैयार हो गया है। तो जो सेट हमने पहला तैयार किया है इसको ले लेंगे और इसको बेल के हम बड़ा कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो इसको बेलते हुए हमने ऐसे बड़ा कर लिया है। तो इस तरीके से इसको बेल के बड़ा कर लेना है और इसका थिकनेस आप देख सकते हैं। तो अब हम इस पर फिर से बटर लगाएंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बटर जो है थोड़ा सा जमने के फॉर्म में हो चुका है। इस पर बटर लगाने के बाद आप देख सकते हैं कि ब्रश में बिल्कुल जम चुका है। तो हाथ से इस पर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे और इसमें एक फोल्ड लगाएंगे। इसके ऊपर भी हम बटर स्प्रेड कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ रिफाइंड तेल भी यूज कर सकते हैं। तो अच्छे से स्प्रेड करने के बाद अब दूसरा फोल्ड उठा के इसके ऊपर रख देंगे और फिर से बटर स्प्रेड करके अब हम इस तरीके से इसका फोल्ड लगा देंगे। तो इस तरीके से हम बना के तैयार कर लेते हैं। यहाँ दूसरा जो पूड़ी का सेट है इसको भी हमने इसी तरीके से बना के तैयार कर लिया है। तो अब हम इसे बेल लेते हैं। तो बेलन की हेल्प से इसको दबाते हुए हम बेल के ऐसे बड़ा कर लेंगे। यहाँ आप इसका थिकनेस देख लीजिए। इस तरीके से इसको बेल के बड़ा कर लेना है। और फ्रेंड्स अब हम इसे काटेंगे। तो काटने के लिए आप चाहें तो नाइफ की हेल्प से स्क्वायर शेप में, बर्फ़ी शेप में काट सकते हैं। मैंने ग्लास की हेल्प से इसको गोल गोल शेप दिया है। आप चाहें तो कटोरी से भी इसको काट सकते हैं, जितना छोटा बड़ा रखना चाहते हैं। तो इस तरीके से सारे स्नैक्स को काट के हमने निकाल लेना है। ये देखिए। तो अब जो ये बचा हुआ पार्ट है इसको छोटे टुकड़ों में तोड़ के इसे भी हम रख लेंगे, बाद में फ्राई कर लेंगे। एज ए स्नैक्स के रूप में इसे भी खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम एक स्नैक्स लेंगे और इसके बीच में होल कर देंगे उंगली की हेल्प से, या हमने ब्रश का पीछे वाला ये हिस्सा ले लिया है, इससे दबाते हुए ऐसे होल कर देंगे। इससे क्या होगा कि ये जो स्नैक्स है बहुत अच्छे से फ्राई होगा, इधर से खुलेगा नहीं, बस साइडों से खुलेगा और बीच से चिपका रहेगा और फ्राई भी बहुत अच्छे से होगा। तो हमने कढ़ाई में तेल चढ़ा दिया है, ये गर्म हो चुका है। तो अब देखिए फ्रेंड्स, इसे अब हम फ्राई करेंगे। तो तेल बहुत हल्का गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, हल्के बुलबुले उठ रहे हैं। तो जितना एक बार में आ जाएगा उतना स्नैक्स हम डालेंगे और तुरंत इसे अलटना पलटना नहीं है। जब ये फूल के ऊपर आ जाएगा तब स्पैचुला से दबाते हुए हम इसे फ्राई करेंगे। स्पैचुला से दबाने से फ्रेंड्स इसके लेयर बहुत अच्छे से खुलेंगे, आप देख सकते हैं। तो इसी तरीके से दबाते हुए हम पलटते पलटते हुए इसे फ्राई कर लेंगे। ये बीच से बहुत अच्छे से और अंदर तक एकदम क्रिस्पी खस्ता बनके तैयार होता है। तो आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत प्यारा आ गया है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और सेम इसी प्रोसेस से सारे स्नैक्स को हम फ्राई कर लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, बिल्कुल लाजवाब, बहुत ही खस्ता, मुंह में डालते ही मुंह में एकदम गल जाने वाला ये स्नैक्स सबको बहुत पसंद आने वाला है। देखने में भी काफ़ी सुंदर है, खाने में भी बहुत ही क्रस खस्ता और क्रिस्पी बन के तैयार हुआ है। ये देख सकते हैं। इसे आप चाहे तो एक बार बना के महीनों स्टोर करके खा सकते हैं फ्रेंड्स। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है क्योंकि इसके लेयर जो है एक एक लेयर बहुत खस्ता और बहुत अच्छा खुल के आता है। मैं यहाँ आपको एक तोड़ के भी दिखाऊंगी कि ये कितना खस्ता है। तो स्नैक्स की ये रेसिपी आपको कैसी लगी अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं यहाँ तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही लाजवाब खस्ता ये बन के तैयार होता है। आप देख सकते हैं बिल्कुल एकदम छोटे-छोटे टुकड़ों में ये टूट गया है। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री हरि।